नमस्कार में उप्रिया धराधर 30 खबरों में आपका स्वागत है चलि जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को ग्यानवापे विवाद के बीच देश में कई जगों पर मस्जुद या दर्गाह में मंदर के निशान होने के दावे किये जा रहे हैं अमेरिकी राश्रपती जो बाइडन ने जापान के टोक्यो में सोमवार को एक समवादाता समेलन में कहा कि अगर चीन ने ताइवान पर हमला किया तो अमेरिका सैने तरीके सिफ जवाब देगा हमने ये वादा किया है बतादे की प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी भी आज तड़के सुबह दोदेवसी यात्रा पर जापान पहुँचे प्यामोदी आज टोक्यो में एक कारिक्र में शामिल होते देखी गए है जहां मेरी की रास्टपती जो बाइजन अपनी महत्वकांशी हिंद प्रशांत आर्थिक रूप रेखा का शिभारम भी उन्हाने किया सुब्रीम कोर्ट ने सोमवार को अलिस्लाम टूर कॉर्परेशन द्वारा दायर उस याचुका पर विचार करने से इंकार कर दिया जिसमें साल 2022 में हच के लिए नीजी टूर ऑपरेटर के रूप में विचार करने की मांग की गई थी जस्टिस अब्दुल नजीर और नरसिमहा की पीठ ने इसलाम टूर कॉर्परेशन की याचुका पर विचार करने से इंकार कर दिया है इसके बाद याचुका करता ने अपनी याचुका वापस लेने की मांग को और संबंधित उचनयाले में जाने की स्वतंदृता मांगी है भाजपानेत और वकील अश्विनी उपाध्याएक ने सुप्रिम कूर्ट में याचुका दाखिल कर ग्यानवापी केस में खुद को पक्षकार बनाने की बांकी है इसके साथ हुरा ने कहा कि उन्हें 191 में बना Palaces of Worship Act मस्जिदों पर लागू नहीं होता उन्हाने कहा है कि ये मामला सीधे तोर पर उनकी धार्मिक स्वतंदृता के अधिकार से जुड़ा है सदियों से वहाभगवान आदिविशेश्वर की पूजा होती रही है ये संपती हमेशा से उनकी रही है वकील उपाध्याय ने कहा है कि किसी भी स्थिती में संपती से उनका अधिकार नहीं चीना जा सकता पाकिस्तान की खूफिया एजेंसी इंटर सर्विसेज इंटेलिजिन्स की तरफ से भारत के खिलाफ नई साज़श्र रचने के संकेत में खबर है कि आईसाई पंजाब और आसपास के राज़वे रेल नेटवर्क को निशाना बनाने की साज़श कर रही है हाली में पंजाब के मुहाली में पुलस कारियाले में रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रिनेड से भी हामला भी हुआ था हाला कि उस दोरान कोई हताहत नहीं हुआ लेकिन इमारत को नुकसान जरूर हुआ था दिली के इंद्रा गांधियत राश्ट्री हवाई एड़े पर सुमवार सुबह करीब 6 बजे से उड़ानों का संच्वाल अनप्रभावित हुआ इस हवाऊ और आंधी के बीच पुई बारिश के चलते उड़ानों को नजदी की हवाई अड़ों की तरफ मोर दिया गया लगभग 6 बच के 56 मिनट पर हवा की गती 75 किलोमीटर घंटे तक पहुँच गई थी जिसमें विवानों को उतारना मुश्किल हो गया था इन कारणों को देखते हुए लगभग 100 उड़ाने सुबह 6 से 10 बज़े के बीच देरी से आई अमेरिकी राज़पती जो बाइडन ने इंडो पैसिफिक एकनॉमिक फ्रेमवर्क को लाँच करने का एलान क्या है इससे जुड़ा एक इवेंट आज कोर्ट समिट से पहले जापान की राज़धानी टोक्यो में होने वाला है था इसमें पियम नरेंदर मोधी भी हिसा लेते देखे गए इन फ्रेमवर्क में जापान और अमेरिका समेट दुनिया के 13 देश शामिल हुए है जो बाइडन ने इसको लेकर कहा है कि इसके जर्ये हम 21 वी सदी में पैदा हुई आर्थिक चुनोतियों से निपढ़ सकेंगे इसके अलावा इंडो पैसिफिक रीजन में अपने सहयोगी देशों के साथ आर्थिक साज़धारी भी मजबूत कर सकेंगे दिली एंसियार और आसपास के लाके में सोंबार सुबह जमाजम बारिश के साथ ही तेज हवाई भी चली हवाई सुबह करीब साथ बज़े लगभग 75 किलोमीटर प्रतिगंटे की रफतार से चली जिसे राज़धानी के कोछ हैसों में उडाने भी बाधित हुई और सड को परे जल भराव भी हो गया दिली हवाई एडे के सूतरों ने बताया है कि आंधी और बारिश के चलते कम से कम उनी सुरानों को जैपूर लखनाओ इंद और अमरित सार और मुंबई के लिए डाइवर्ट किया गया है भारत में करोना के मामलों में लगातार दूसरे सप्ता गिरावट देखी गई दरसले से पहले देश में कोविड-19 मामले दिली एंसी आर्वे संक्रबन में तेजी के कारण 4 सप्ता तक लगातार बढ़े थे हाला कि अब ये ट्रेंड नीचे की तरफ आता दिख रहा है सुमबार को भारत में पिछले 24 गंटे में 2022 नए मामले सामने आए हैं 2019 में ठीक हुए है और 46 लोग की जान गई है कुल सक्रिय मामले 14,832 है दैनिक संक्रबंदर शुने दिश्रिमलप 69 प्रतिशत है केंद्रिय स्वास समंत्र आले स्विजर लैंड के दावोस में चल रहा है विश्वा आर्थिक वंच में विश्वास संगठन के ब्रतिनधियों के साथ भारत में अतरिक्त COVID-19 मृतियों दर के मामले पर अनौपचार एक चर्चा कर सकता है इस मामले में परिश्वित लोगों ने ये जानकारी दे केंद्रिय स्वास समंत्री मंसुख मंदाविया इस समय W.E.F. में भाग लेने के लिए अपने कुछ क्याबनेट्स योगियों के साथ जुनेवा में है कॉंग्रेसनेता शर्ची थरूर समय समय पर लोगों को अंग्रेजी शब्द कोश का घ्यान जरूर बढ़ाते रहते हैं एक बार फिर से उन्होंने एक नया शब्द सिखा है शर्ची थरूर अपनी बहतरीन अंग्रेजी और दुरलब शब्दों का इस्तमाल करने के लिए जाने जाते हैं कॉंग्रेसनेता शर्ची थरूर ने कठे नुचारन वाले अंग्रेजी शब्द क्यूमो डो कुन क्विज का उपियोग करते वे रेल मंत्राले पर किसी भी तरह से कमाई करने का आरोप लगाया है कॉंग्रेसनेता ने रविबार को एक ट्वीट किया जिसमर होने रेल यात्रा के लिए वरिश नाग्रेकों को दी जाने वाली छूट को दोबारा लागू करने की मांग करते वे रेल मंत्राले पर क्यू मोडो कुंकुज शब्द के जरीय का ताक्ष गया है थरूर के स्ट्वीट के बाद कई लोगों ने उनसे मतलब भी पूछा है देश में कुरोना वाइरस के बढ़ते मामलों के बीच इंसाकोग ओमिक्रोन के एक और सब वेरियंट बी ए पॉइंट फाइफ की मौजूद्गी की पुष्टी करते देखा गया है इससे पहले इंसाकोग ने देश में बी ए पॉइंट फूर की पुष्टी की थी इसमें से एक मामला तमिलाडू जिपकी दूसरा मामला तेलंगाना में पाए गया है भारती सर्थ सीओ वी टू अनुक्रमन संग नेरविवार को एक बयान में कहा के तमिलाडू के एक महिला वायरेस के सब वेरियंट बी ए पॉइंट फूर से संक्रमित पाई गई है राष्टी राजमार दो पर गदपुरी टोल प्लाजा पर जुला पलवल और फरीदाबाद के 211 गाउं जो टोल प्लाजा से 20 किलोमीटर की दूरी के दाएरे में आते है उस शेतर के महान धारकों को गदपुरी टोल प्लाजा से आने जाने के लिए 315 रुपे के मासिक शुल्क पर पास बनाने की सुमधा प्रदान की जा रही है पॉपुलर फ्रांट ऑफ इंडिया की रैली में एक लड़के ने नारे बाजी की जुसका वीडियो बारल हो रहा है इस मामले की जान शुरू हो गई है इसकी जानकारी सुमवार को केरल पुलिस ने दी है इसल वो उत्तरप्रदेश की आगराश शहर गई वी थी जहां कड़ी सुरक्षा की बीच ताज महल का दीदार उन्हाने किया आईए सथिकारी पुजा सिंखल पर भ्रष्टाचार के आरोप लगने के बाद भ्रष्ट आचरन का मामला सामने आया है और इस सुरक्यों में है वैसे पृष्टाचार कोई नई घटना नहीं है कारण ये भी है कि पृष्टाचार के सिव्यक्ति के वेभार में वो विच्छन है जो से सारत्रिक वस्तुओं का व्यक्तिक अतलाब लेने के रिए प्रेरित करता है सिवल सेवा को स्टील प्रेम सेवा माना जाता है और ये अपनिवेशक काल की विरासत है असा में बाढ़ से स्थिती और बिगड़ गई है 22 जिलो में बाढ़ के चलते दो बच्चे समेत 6 और लोगों की जान चली गई है इसके अलावा 7 लाग से ज्यादा लोग प्रभावित भी हुए है इस साल बाढ़ और भुस्खलन के कारण असा में जान गवाने वालों की संख्याब 24 हो गई है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने आज जापानी बहुराश्ट्रिय सूशा प्रधवगी की इलेक्ट्रोनिक कंपनी ENC कॉर्परेशन के प्रमुख नोबु हिरो एंडो से मुलाकात की इस भेट के बारें प्रधान मंत्री कारयाले ने ट्वीट किया कि मोदी ने भारत में हो रहे हैं सुधारों का जिक्र किया और एरलाइन ने सोंबार को अमेरिका के पोर्ट लैंड में बोईंग वी निर्मान कंपनी से अपने पहले माक्स विमान की तस्वीर जारी की है जो आप उर्ती के लिए तयार है बयान में अरलाइन ने जून के मध्य तक भारत में अपना पहला विमान प्राप्त होने और जुलाई 2022 तक देश में वानिवजिक परे चालन्ज शुरू करने की अपनी प्रतिबधिता को दोहराया है वाटसाप के माध्यम से डी जी लोकर के महत्वपूर्ण दस और डाउल् Gomez कर चकते हैं नागरी का डी जी लोकर सेवा का उप्योग भी कर सकते हैं और इसके लिए वाटसाप पर माईजयोवी हेल्डस का उप्योग करने में सक्षम होंगे इलेक्ट्रानिक्स और आईटी मंत्राले के एक बयान में कहा गया है कि सरकारी सेवाओं को सुलब समावेशी, पारदर्शी और सर्वर्द बनाने के लिज़ुमिधाव शुरू की गई है असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व सर्मा ने आरोप लगाए कि कॉंगरुसेता राहुल गांधी भारत को राजियों के संग के रूप में वर्णित करके अलगाव वादी तत्वों को प्रोट साहिद कर रहे हैं कि मंत्री ने कहा है कि गांधी परिवार खुद को देश से उपर मानता है और इसे परे राहुल गांधी संगवाद के नाम पर देश को तोड़ने में लगे है। अमरनाथ यात्रा शुरू होने से पहले आतंकी संगठन की तरफ से धंकी दी गई थी आतंकी संगठन टीरफ की धंकी भरा पत्र ऐसे वक्त में सामने आया जब 30 जून से अमरनाथ यात्रा शुरू होने जारी है। दी क्रुकेटर से राजनेता बने सुधू के वकील HPS वर्मा ने बताया है कि सुधू ने जेल में विशेश आहार की मांग की है और डॉक्टरों का एक बोर्ड अस्पताल में सुधू की गहन स्वास जाच करेगा कांस फिल्म फेस्टिवल में बॉलिवुड का जमावडा देखने को मिल रहा है कांस के रेड कार्पिट पर कई बॉलिवुड हस्या अपने लुक्स से धवाल मचाय हुए है जुसमें जे एक नाम मीरा चोपरा का है डारेक्टर संदीब सिंग ने अपनी फिल्म सफेद का लोग पोस्टर कांस के मंच पर रिवील किया और इस पोस्टर को रिवील करने खुद सुरो के सर्ताज यार रह्मान कांस में भी पहुँच चे थे कोरोना वारस की चुपेट में आने के बाद संकुर्पित व्यक्ति पर इसका कितना दुश प्रिभाव होता है इसको लेकर दुनिया भर में शोद खी जारी है ऐसा ही एक शोद सामने आया है कि कोरोना महमारी के लिए जुमिदार साट स्यूबी टू वारस पारकिसंस बिमारी को बढ़ाने में सहीओ करता है पारकिसंस एक Neuro-Degenerative बिमारी है जिसमें व्यक्ति का शरीर काम प्रे लगता है और वो ठीक से चलने फिरने में बैलन्स नहीं बना पाता डबलजो के नसार Monkeypox एक वारल जुनों टिक बिमारी है ये जानवरों से मनुशे में फैलती है और फिर मनुशे से मनुशे में फैल सकती है फिलहाल भारत में मंकी पॉक्स का एक भी मामला सामने नहीं आ है लेकिन अन्यदेश में मामलों को देखते वे केंद्रियो स्वासव भाग ने सभी राजियों को सतर्क रहने का निर्देश जरूर दिया है सुप्रीम कोट के आदेश पर सोमवार को वारनसी की जुला जज में सुनवाई हुई करीब 45 मिनट तक दोनों पक्षों ने अपनी बातों को रखा और अदालत ने उनकी सुनवाई की है मुसलिम पक्ष जाता है कि पहले पोशनियता याने की 711 उपासना सल आक्ट पर सुनवाई हो जबकि हिंदु पक्ष जाता है कि अन्ने के साथ ही उसकी भी सुनवाई हो विशनु जैन के अनुसार अदालत कल यान ये तै करेगा कि इस केस का प्रोसीजर क्या होगा हमने कमिशन की रिपोर्ट मांगी थी मुखी मंधर नितीश कुमार ने कहा है कि जब से हमें काम करने का मौका मिला है लड़कियों की सिक्षा के लिए विशेश योजनाय चलाए गई है पहले हाई स्कूल में लड़कियां कम पढ़ती थी हमने अपने पहले कारेकाल में लड़कियों के लिए पोशाक और साइकल योशना चलाई जो से स्कूलों में पढ़ने वाली लड़कियों की संख्या में काफी व्रदी हुई है किल हमारे दूरा पूछे गए सवाल का जյाब आप में से बहुत सारे योजन ने हमें कॉमेंट करके दिया था आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे हम आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चले बटते हैं के सवाल क्यों राज का सवाल कुछ इस प्रिकार है आपके नुसार आइपियर केस मुकाबले में किस टीम के प्ले ओफ में नहीं जाने का आपको सब जादा अफसोस है अपने जवाब में कॉमेंट करके ज़रूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही देश प्रदे प्रोस जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बैलाइक कॉन दबाना ना भूले भन्यवाद